Guys, good morning, welcome to seven M episode. आज चार पांच बातें पता चली है रात से लेकर के अभी तक जितना भी चल रहा है, यही हमारा सिलसिला रहता है, आप लोगों को पता ही है। और सही बताऊं तो आज थोड़ा टाइम भी हो गया है क्योंकि मैं कल साहो मूवी देख ही रहा था, काफ़ी टाइम तक सोया नहीं तो सुबह नहीं उठ पाया जिस टाइम पे उठता हूँ मैं। ओके, तो चलिए बात करते हैं रात से लेकर के अभी तक जितनी सारी बातें चल रही हैं सलार मूवी को लेकर के, वो सारा का सारा डिस्कशन करते हैं। पहले भाई वो ट्रेलर की रिलीज डेट को लेकर के बहुत ज़्यादा अफरा तफरी मची हुई है कि छः तारीख बहुत लेट हो जा रहा है, उससे पहले आना चाहिए, तीन तारीख आना चाहिए बोल करके। लेकिन गाइस देखो, मैं आपको कहना चाहता हूँ कि यार इतने महीने इतने दिनों तक हम इंतज़ार कर लिए और दो तीन दिन सही है ना, क्योंकि छः तारीख एक बेस्ट डेट है यार, बेस्ट डेट है। देखो मैं सलार की टीजर की यहाँ पे एग्जांपल देना चाहता हूँ। जब सलार का टीजर आया ना, टीजर मोबाइल पे हम देख लिए है ना, मोबाइल पे देख लिए, कई बार देख लिए, लेकिन मन में कहीं ना कहीं ये तो ख्याल जरूर रहता है कि भाई इस टीजर को हमें थिएटर में देखना है। लेकिन थिएटर में तो मतलब कोई टीजर ट्रेलर आता ही नहीं है, कोई फिल्म के दौरान ही हमें देखने को मिलता है, स्पेशली उसको खाली नहीं चलाया जाता है ना। तो गाइस एक फिल्म देखने जाओगे और वहां पे वो टीजर या ट्रेलर को चलाएंगे नहीं चलाएंगे वो उनकी उनकी बात होती है। आदि पुरुष के टाइम पे भी वैसा हुआ था। आदि पुरुष का ट्रेलर जब आया था उसी दौरान एक हॉलीवुड मूवी आया था, है ना, कौन सा मूवी है मैं याद नहीं कर पा रहा हूँ। तो बहुत सारे भाई लोग, जो जितने लोग मेरे मेरे मतलब डार्लिंग प्रभास के फैंस, जो जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मेरे सोर्सेज जितने हैं, वो लोग जा करके ना हॉलीवुड फिल्म की जब वो देखने जाते थे, वो काउंटर में पहले पूछते थे, मतलब वो थिएटर वाला से पहले पूछते थे कि भाई आप ट्रेलर चला रहे हो कि नहीं, आदि पुरुष का ट्रेलर चला रहे हो कि नहीं, है ना। मतलब आदि पुरुष की ट्रेलर को थ्री डी में एक्सपीरियंस लेने के लिए थिएटर में इस तरह का माहौल बनता था, क्योंकि वो ट्रेलर को वो लोग थिएटर में देखना चाहते थे। बिल्कुल वैसा ही जब सलार का टीजर आया, कोई भी फिल्म, कोई भी कितनी भी बड़ी, कोई भी बड़ी फिल्म आता है तो उसका ट्रेलर या टीजर को हमें थिएटर में एक्सपीरियंस लेने का एक अलग मजा रहता है। ओके, और अगर देखो वो ट्रेलर आ जाएगा तीन तारीख को, तीन तारीख के बाद हम तीन चार दिन तक उसको कई बार देखेंगे। भाई अपनी बात मैं करता हूं, मैं कितनी बार देख लूंगा मुझे भी नहीं पता है ना, बहुत बार देख लूंगा मैं, क्योंकि भाई ट्रेलर आएगा सलार का तो बार बार देख लेंगे, है ना। उसके बाद सात तारीख जब हम जवान मूवी देखने जाएंगे, उसके बाद हम थिएटर में देखेंगे, अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा। लेकिन इतनी बार देखने के बाद फिर देखोगे तो गाइस वो अच्छा नहीं लगेगा, वो मजा नहीं आ पाएगा जितना मजा आना चाहिए। तो गाइस मैं आपको यहाँ पे ये कहना चाहता हूँ कि अगर छह तारीख आता है ना, छह तारीख आता है तो एक दिन आप देखे होंगे, है ना, मतलब एक दिन मतलब छह तारीख बस देखे होंगे ट्रेलर, उसके बाद तुरंत बाद आप अगले सुबह से वो ट्रेलर को थिएटर में एक्सपीरियंस लोगे। और इस बात का बीजीएम में कितना काम हो रहा है, मैं आपको पहले से फॉर्मेट को लेकर के एक वीडियो बनाया था, आपको याद होगा, है ना, फाइव पॉइंट वन फिर क्या है एटमॉस, क्या क्या बहुत सारे ऑडियो क्वालिटी इस बार है। तो रवि बसरूर का बीजीएम इस बार ना थिएटर में बहुत ज़्यादा तहलका मचाने वाली है। तो अगर उसे आप तुरंत बाद थिएटर में देखते हो तो और कितना मजा आएगा, है ना। यूट्यूब की रिकॉर्ड के लिए यूट्यूब पर डिजिटली छोड़ना बहुत जरूरी है, लेकिन सात तारीख, छह तारीख यूट्यूब पर आ गया और सात तारीख फिर हमें थिएटर में देखने को मिलेगा तुरंत बाद, ताजा ताजा। तो भाई कितना मजा आएगा जरा सोचो। तो इतने दिन हम वेट कर लिए हैं तो और दो तीन दिन सही, तो भाई छह तारीख मेरे हिसाब से तो एकदम से बेस्ट है। अभी जो बातें उठ रही है ना, अभी जो बातें उठ रही है, हालांकि अभी तक मतलब ये अनाउंसमेंट नहीं हो चुका है, ऑफिशियल नहीं हो चुका है, बस बहुत स्ट्रांग बच है कि छह तारीख को आ जाएगा बोल करके, मतलब एकदम से स्ट्रांग बच है। तो छह तारीख ही आना चाहिए दोस्त। छह तारीख एक बेस्ट डेट है हम लोगों के लिए भी और फिल्म वालों के लिए भी, क्योंकि जवान के साथ इसका प्रमोशन भी होगा, यूट्यूब पर रिकॉर्ड भी बनेगा और हमें एक बेस्ट एक्सपीरियंस भी मिलेगा ये ट्रेलर के दौरान। तो ये छः तारीख बहुत अच्छा डेट है। तो आप लोग किसके लिए रो रहे हो, तीन तारीख के लिए या छः तारीख के लिए, जरूर comment करिएगा। मैं तो छः तारीख के लिए भाई, मेरा छः तारीख ही बेस्ट है। ओके, और दूसरे नंबर पे पता चले कि Pre-release event नहीं होगा, होम्बाले फिल्म्स कोई Pre-release event नहीं रख ले, इसके ऊपर कंफर्मेशन दो बोल करके एक comment आया है। तो गाइस मैं आपको बताना चाहूंगा, कल रात कुछ ऐसा पता चला है, जो कल रात ही नहीं बहुत पहले से पता चला है कि भाई आपको आप अब भी सुने होंगे कि डार्लिंग प्रभास की जो नी प्रॉब्लम है ना, जो नी सर्जरी वगैरह उनका जो है, मतलब साहो तक तो सही था, मैं साहो मूवी देख ही रहा था कल यार, मतलब डार्लिंग प्रभास का मतलब लुक, उनका विंटेज लुक क्या जबरदस्त था यार साहो तक, है ना। साहो के बाद जब सलार का कोई शूटिंग वगैरह चल रहा था, शायद सलार मूवी का है, ओके, और एक एक्शन सीक्वेंस का शूटिंग कर रहे थे और वहीं पे उनका इंजर्ड हुआ, ये नी प्रॉब्लम हो गया, नी सर्जरी वगैरह कुछ ऐसा हो गया, इसलिए वो एक्सरसाइज वगैरह कर नहीं पाए और उनका विंटेज लुक खो गया, खो गया है ना। तो मैं मिस कर रहा था यार। तो वो नी प्रॉब्लम ही है एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम जो अभी बहुत ज़्यादा सीवियर हो गया है शायद, ओके, और इसलिए कोई Pre-release event वगैरह नहीं रखेंगे। और डार्लिंग प्रभास सारे के सारे शूटिंग भी कैंसिल करने वाले हैं और वो ट्रीटमेंट के लिए महीनों देने वाले हैं। और ये सही है यार, वो कम्प्लीटली अच्छा हो जाए, उनकी फिल्म मतलब प्रोजेक्ट की हमें जनवरी में देखने को मिले ना मिले वो बड़ी बात नहीं है, लेकिन वो एकदम से अच्छा हो जाए और फिर से तहलका मचाए, अपने विंटेज लुक के साथ आए, वो वो हम चाहते हैं। दिल से दुआ करो भाई कि उनका ये जो नी प्रॉब्लम है ना वो जल्दी से ठीक हो जाए, दिल से दुआ करो। ओके, यही प्रॉब्लम है कि Hombale films pre-release event नहीं रखना चाहते, क्योंकि डार्लिंग प्रभास नहीं आएंगे तो इवेंट रखने का ना रखने का क्या फायदा है ना, तो इसलिए शायद वो कैंसिल कर रहे हैं। तीसरे नंबर पे पता चलिए अनाउंसमेंट सुन। ओके, अनाउंसमेंट सुन को लेकर के एक पोस्टर है अधीरा का, मतलब वो जो तलवार वाला ऐसा वाला एक पोस्टर कल से वायरल हो रही है, रात से आप देखे होंगे, मुझे मेरे सब मेरे पास इंस्टा पे भी बहुत सारा आ चुका था, आ चुका है। ओके, और अनाउंसमेंट सुन लिखा जा रहा है और इसके साथ साथ एक मैसेज भी वहां पे वायरल हो रहा है कि भाई इस बार का सुन कोई दिन में मून दिखाने जैसा सुन नहीं है, ये एक्चुअल में सुन है। <laughs> ओके, मतलब बहुत ही जल्द ट्रेलर का अनाउंसमेंट होगा बोल करके। अच्छी बात है, कल अगर ये पोस्टर आया है और कुछ ऐसी बातें उठी हैं तो गाइस होपफुली कि आज अनाउंसमेंट हो जाए, है ना। आज तो ट्रेलर आना था एक्चुअली, लिटरली आज ट्रेलर आना था एक्चुअली सलार के मेकर्स के हिसाब से, जैसे ये लोग तैयार करेंगे लास्ट तक ट्रेलर को बोल करके, जिस तरह का कम्युनिटी पोस्ट छोड़े थे टीजर के दौरान, तो आज तो ट्रेलर आ जाना चाहिए। अगर आज ट्रेलर नहीं आ रहा है, जवान का ट्रेलर आ जा रहा है, तो आज शायद हमें सलार की ट्रेलर की अनाउंसमेंट देखने को मिल जाए, है ना, या फिर छह तारीख को ला रहे हैं तो एक दो दिन के बाद देखने को मिल जाए, लेकिन वेरी सुन लिखा जा रहा है। और इस बार का सुन कोई दिन में मून दिखाना ऐसा नहीं है, ये लिटरली सुन है, ऐसा कुछ बताया जा रहा है। देखते हैं ये अनाउंसमेंट सुन वाले पोस्टर में कितनी सच्चाई है और आ, किस तरह का रंग लाती है। ओके, और आखिर में बात करेंगे प्री सेल्स के बारे में, Advance Booking के बारे में। पता नहीं क्यों Advance Booking का पूरा पुख्ता रिपोर्ट अभी नहीं आ पा रहा है, सोर्सेस काम नहीं कर पा रहे हैं, क्या हो रहा है पता नहीं। ओके, लेकिन प्री सेल्स के बारे में अभी ये पता चली है कि भाई फाइव लाख डॉलर से ज़्यादा तक की हो चुका है। ओके, पाँच लाख डॉलर से ज़्यादा तक की हो चुका है, जो कि हमारे इंडियन करेंसी में साढ़े चार करोड़ तक की कलेक्शन कर चुका है Salaar movie USA premiere premiere के लिए। तो गाइस मैं यहाँ पे आपको कहना चाहूंगा यूएसए प्रीमियर के हिसाब से यूएसए की इंडियन सिनेमा यूएसए में डे वन हो या प्रीमियर शो हो, ओके, सबसे हाईएस्ट जो है ट्रिपल आर है, जो कि थ्री पॉइंट समथिंग कितना मिलियन है, ओके, वो हाईएस्ट था। और 20 दिन पहले से फिल्म रिलीज होने के, फिल्म प्रीमियर होने से 20 दिन पहले से 520 के डॉलर तक की उसका आ, मतलब प्री सेल्स वगैरह हो चुका था। ओके, और सलार जो है तीस दिन पहले, एक महीने पहले से ही ऐसा हुआ है। आपको तो पता है वो मल्टी स्टारर फिल्म भी था और उसको भी बड़े पैमाने पे लेके जा रहे थे, तो उसके मुकाबले सलार जो है बहुत आगे है। और अगर निजाम राइट्स की भी बात करें तो निजाम राइट्स में भी सलार ट्रिपल आर को एकदम से मात दे दिया है। ट्रिपल आर का 75 करोड़ एकदम से हाईएस्ट था, अभी सलार का जो है 80 करोड़ में दिल राजू प्रोडक्शन में आ रही है, मतलब निजाम राइट्स, तो उसमें भी मात दिया है। तो भाई ट्रिपल आर को एकदम से वो मात दे, दे चुका है, जो कि प्रीसेल्स में भी, प्रीसेल्स में 20 दिन पहले से 520 के ट्रिपल आर का और सलार का 30 दिन पहले से वो रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। बहुत अच्छी बात है, बहुत आगे जा रहा है, मजा आ रहा है। यूएसए में तो बहुत बड़ा धमाका होगा ही होगा। लास्ट में मैं आपको comment नहीं करूंगा, comment नहीं मांगूंगा, सॉरी comment नहीं मांगूंगा, मैं बस आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि भाई डार्लिंग प्रभास की नी सर्जरी के लिए, नी प्रॉब्लम के लिए आप दिल से दुआ करो यार एक बार। Thanks for watching, have a nice day, take care.